ये वाला Daikin AC का स्प्लिट डेढ़ टन का इन्वर्टर एसी है। इस पर घड़ी घड़ी पानी गिरने का कंप्लेन आ रहा था, तो हम लोग इसको खोल के लेके आए हैं। और क्यों पानी गिरता है, पानी गिरने का जो प्रॉब्लम है एसी में वो क्यों होता है वो आज हम दिखाएंगे और इसका सॉल्यूशन भी बताएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले इसको साफ़ करेंगे, क्योंकि जो साफ़ है कूलिंग का अब ये चेम्बर ड्रेन अब देख रहे हो, बेस ट्रे का साथ जो ड्रेन है वो कीचड़ कीचड़ हो गया है। ये जो कीचड़ है ये एक बार पे लगा हुआ है, पता नहीं बाहर का जो केमिकल है उसके वजह से शायद हो सकता है। ये पंद्रह दिन का अंदर अंदर ऐसे कीचड़ जैसे हो जाता है। तो इससे क्या होगा, इसका ड्रेनेज जो है पूरा जाम हो जाता है। और अभी का मशीन में ड्रेनेज अलग से बहुत कंपनी का कम होता है कि अलग से दिया रहता है, मशीन के साथ फिक्स होता है। इससे क्या होगा, ड्रेनेज को आप अलग से खोल नहीं सकते हैं, क्योंकि ड्रेनेज को आप अलग से खोल सकते हो तो उसको साफ अलग मतलब सही कर सकते हैं। तो अब देख रहे हो उसका बेस ट्रे जो है जितना गंदा है वो तो पानी गिरने का गिरेगा ही। अब कूलिंग कॉइल देखिए इतना ज़्यादा गंदा नहीं है, लेकिन कूलिंग कॉइल के जो निचली भाग है, मतलब you band के नीचे दोनों तरफ से ये थोड़ा कीचड़ कीचड़ हुआ है। तो हम लोग इसको फुल वॉश करेंगे। तो मशीन को लेकर आए हैं वर्कशॉप पे, और इसका ब्लोअर जो देखिए, ब्लोअर भी ज़्यादा गंदा नहीं है। मतलब इस हालत पे मशीन पे पानी नहीं गिरना चाहिए। पानी कब गिरता है, जब आपका मशीन पे गैस कम होता है। उससे क्या होगा, आपका कूलिंग कॉइल पे आइस आ जाएगा, तो उससे पानी गिर सकता है। लेकिन उसका जो पानी गिरने का सिस्टम है वो आपको हवा के माध्यम से दूर तरफ थ्रो कर सकता है, उस हिसाब से पानी गिरेगा। और एक ट्रे के पास से भी पानी गिरता है। लेकिन ये वाला जो प्रॉब्लम है, ये चारों तरफ से पानी गिर रहा है। चारों तरफ से पानी गिर रहा है मतलब इसका जो ट्रे है, पीछे का ट्रे में कम था, लेकिन आगे का जो ट्रे है वो पूरा कीचड़ से भर गया है। माने मतलब इसका जो सामने का जो कॉयल है वो ट्रे में तो होता है, लेकिन कॉयल का जो पानी है ट्रे में आने के बाद ट्रे कीचड़ कीचड़ होने के बाद होने के वजह से पानी बाहर नहीं जा पा रहा था। उसको वजह से पानी ओवरफ्लो होके अंदर गिर रहा था। ऊपर का जो कैबिनेट है, कैबिनेट के अंदर से गिर रहा था, मतलब दीवार के पीछे तरफ से भी और और फ्रंट ग्रिल के जो सामने के साइड है उधर से भी। तो हम लोग सबसे पहले उसका जो देखिए मशीन को ओपन किया हूँ, ओपन करने का जो वीडियो है वो दिखा नहीं पाया हूँ, वो कर नहीं पाया हूँ। तो हम लोग जब फिटिंग करेंगे तब दिखाएंगे उसको किस तरह फिटिंग किया जाता है।
तो यहाँ पे देखिए उसका कैबिनेट और कूलिंग कॉइल और उसका जो बेस ट्रे है तीनों को अलग अलग मतलब साफ करेंगे। ये तो साइड पे नहीं होता है। ये कूलिंग कॉइल देखिए पूरा साफ हो गया है, सॉरी इसका जो बेस ट्रे है तो कूलिंग कॉइल को भी साफ कर देंगे। तो सबसे पहले ब्लोअर और मोटर को फिट करेंगे। अभी देखिए ये कितना साफ हो गया है। ये सामने का जो ट्रे दिख रही हो ये कीचड़ से भरा पड़ा था, मतलब कीचड़ ज़्यादा होगा, मतलब ये जहाँ पे गंदगी ज़्यादा होता है, ये मतलब रोड के पास एसी होता है या फैक्ट्री के आसपास होता है तो उस पर ज़्यादा कचरा होता है। तो हम लोग फिटिंग करेंगे, तो पूरा साफ सफाई हो गया है। तो फिटिंग करने के लिए सबसे पहले ब्लोअर और ब्लोअर मोटर को फिट करेंगे, बाद में कूलिंग कॉइल बिठाएंगे और पीसी बिठाएंगे। इस पर तीन चीज़ होता है, एक तो बेस ट्रे, बेस ट्रे के ऊपर ब्लोअर और मोटर होता है, उसके ऊपर कूलिंग कॉइल होता है, और ये सिस्टम को चलाने के लिए ये राइट साइड पे एक पीसीबी होता है। तो इसको हम सबसे पहले फिटिंग कर लेंगे। फिटिंग किस तरह होता है, लेकिन फिटिंग ये डाइकिन कंपनी का जो सिस्टम है इजी है, मतलब आसानी है। कोई की कंपनी में क्या होता है ब्लोअर मोटर लगाना बहुत दिक्कत होता है, मतलब कॉयल को उठाना पड़ता है। लेकिन डाइकिन कंपनी क्या है कि कॉयल को उठाना ही नहीं पड़ेगा, मतलब पीसीबी को खोल के साइड से ही ये ब्लोअर बैठ जाएगा आराम से। तो हम लोग इसको ब्लोअर को फिट करेंगे, लेकिन ब्लोअर को फिट करने के टाइम दोनों ब्लोअर का जो सेफ है और फैन मोटर का जो सेफ है उस पर और ब्लोअर को एक साइड के जो रबर है उस पर इसको ग्रीजिंग कर लेंगे। ग्रीजिंग करने से क्या होगा, पानी लगने से वजह से कभी कभी रबर के साथ उसका सेप जो है लोहे का है तो वो आवाज़ करता है, फिर डिस्टर्ब होता है। तो हम लोग इसको ग्रीज करके दोनों साइड से ग्रीज करेंगे और इसको फिटिंग करेंगे। फिटिंग करके इजी घूम रहा है कि नहीं वो देखेंगे। ये वाला सेप का बात कर रहा हूँ, ये मेटल का है और जहाँ पे ये पुश होगा वो रबर का है, तो पानी जाने के वजह से ये आवाज़ कर सकता है और डिस्टर्ब होगा। तो इसके लिए हम लोग इसको ग्रीजिंग करेंगे, फिर फिटिंग करेंगे। आपके पास ग्रीज नहीं होगा तो ठंडी के लिए मतलब कोई वेजलिन टाइप का कुछ होगा तो भी लगा सकते हैं, सेम काम करेगा क्योंकि वो ठंडी के मौसम के लिए यूज़ होता है। तो यहाँ पे देखिए इसको ब्लोअर को सबसे पहले फिटिंग करेंगे। फिटिंग करने के बाद इसका जो कूलिंग कॉइल है उसको बिठाएंगे।
पानी गिरने का जो प्रॉब्लम है वो ज़्यादातर क्या होता है, Daikin AC का पानी गिरने का प्रॉब्लम तो होता नहीं है, मतलब बहुत ही कम, क्योंकि सबसे बड़ा जो ट्रे है मिक्सी और डाइकिन कंपनी का होता है। क्योंकि जो we type का जो कूलिंग कॉयल होता है वो पूरा सामने और पीछे दोनों तरफ उस पर बिछा रहता है। दूसरा जो कंपनी होता है वोल्टास हो गया है, एल जी हो गया है, गोदरेज हो गया है, हिटाची हो गया है, इन लोगों का जो ट्रे है आगे का पीछे का और बैक ट्रे, बैक ट्रे का सब कंपनी का सेम ही है, फिर भी डाइकिन कंपनी का सबसे बड़ा है ट्रे। ट्रे बड़ा होने से फ़ायदा इस ये है कि जो उसका जो कॉयल है वो पूरा ट्रे के अंदर तरफ होता है, उससे पानी फेंकने का या खींचने का ब्लोअर से कोई संभावना नहीं होता है। लेकिन दूसरा का जो कंपनी है वो कूलिंग कॉयल जो है उसका जो नीचे के जो भाग है वो ट्रे में जस्ट थोड़ा सा ही डूबा रहता है। इससे क्या होता है, पानी कॉयल में पूरा जाने से पहले ही ब्लोअर खींच लेता है, सामने से थ्रो करता है, इस तरह ये प्रॉब्लम आता ही रहता है। तो हम लोगों का ये जो डाइकिन कंपनी का जो सिस्टम है ये थोड़ा अच्छा है, लेकिन ये वाला मशीन में क्यों ऐसे दिक्कत हुआ है कि आपको दिखाया हूँ कि कीचड़ कीचड़ पूरा हो गया था। ये पंप से साइड पे सर्विस करने से भी नहीं होता, क्योंकि कॉयल के नीचे तरफ पूरा कचरा भर गया है, भर गया था। तो अभी देख रहे हो वो जो कूलिंग कॉयल है उसको बिठा दिया हूँ। कूलिंग कॉयल को बिठाने के लिए राइट साइड पी सी बी तरफ सबसे पहले उसका जो पाइपिंग है उसको बिठाना पड़ेगा। उसके बाद लेफ्ट साइड का जो दो स्क्रू होता है उसको पकड़ने के लिए कूलिंग कॉयल को, तो उस हिसाब से उसको फिटिंग करके हम लोग कंप्लीट किया हूँ। अभी पी सी बी को बिठाएंगे। पी सी बी को बिठाने के लिए पीछे तरफ दो लॉक है और सामने एक स्क्रू है और कुछ नहीं है। इस पर दो कनेक्टर कनेक्ट होगा, एक इंडो मोटर का है और स्विंग मोटर का है। ये दोनों कनेक्ट करके फिर पी सी बी को पूरा बिठा देंगे, इसको कवर लगा देंगे और दो सेंसर को दो जगह पे लगा देंगे। ये कॉयल सेंसर है या एक एयर सेंसर है। और अर्थिंग भी लगाना ज़रूरी है। अर्थिंग कभी कभी क्या होता है, पूरा सिस्टम खोलने के बाद आधा चीज़ तो लगाना भूल ही जाते हैं, तो वो चीज़ ध्यान रखेंगे कि ऐसे नहीं होना चाहिए। तो सेंसर दोनों पे दो जगह पे परफेक्ट जगह पे बैठना चाहिए और फिटिंग सही से होना चाहिए। देखिए कूलिंग कॉइल पूरा कंप्लीट हो गया है। अभी हम लोग पी सी बी को बिठा दिया हूँ और इसका जो सॉकेट है जहाँ से था पहले, मतलब इसका जगह है, उस जगह से ले जाने से क्या होगा, वायर दबेगा नहीं और फिटिंग करने में आसानी होगा और इसका जो पीसीबी है वो उससे भी वो मतलब दब जाता है तो वायर कट जाता है, ऐसे नहीं होना चाहिए। तो उसको उसी हिसाब से बिठाएंगे और मशीन को एक बार चालू करके देखेंगे कि हवा का थ्रो सही से सही हो रहा है कि नहीं है। और इसको ब्लोअर से एक बार हवा मार देंगे कूलिंग कॉइल का जो पानी है वो सुखाने के लिए। फिर मशीन को फिटिंग करेंगे। जब पानी गिरने का जो प्रॉब्लम होता है तो वहाँ पे देखिए देखना कि दो चीज़ हो सकता है। एक तो पीछे का जो ट्रे है, बैक ट्रे जिसको बोलते हैं, मतलब बेस ट्रे के पीछे एक ट्रे होता है, और कूलिंग कॉइल का जो दो छेरा है, we type का जो कूलिंग कॉइल होता है, तो पीछे का जो कॉइल है वो एक ट्रे पे डूबा रहता है और सामने का फ्रंट ट्रे पे एक डूबा रहता है। मतलब टोटल तीन ट्रे होता है। एक एसी में पानी जा, जाने का जो ड्रेन होता है वो तीन ड्रेन होता है। तो पीछे का कॉइल का जो पानी है वो कॉइल की दोनों तरफ से दो होल होता है, एक पीसीबी साइड होता है, एक उसका अपोजिट साइड पे होता है। दोनों होल से पीछे का कॉइल का जो पानी है बैक ट्रे का पीछे से होके और सामने का ट्रे पे आता है। मतलब पीछे का कॉइल का पानी और पीछे का जो कूलिंग कॉइल का जो ट्रे है उसका पानी वो सामने का ट्रे में आता है और सामने का ट्रे से होके ड्रेनेज पाइप से बाहर चला जाता है। तो जब भी पानी का ऐसे प्रॉब्लम होगा तो आपको तीनों ट्रे में चेक करना पड़ेगा। एक तो चेक करना पड़ेगा कूलिंग कॉइल का जो पानी है वो ट्रे में आ रहा है कि नहीं। तो कूलिंग कॉइल का पानी ट्रे में आ रहा है तो ट्रे से पानी ड्रेन होके बाहर जा रहा है कि नहीं वो देखना चाहिए। और तीन चीज़ कि ट्रे में पानी स्टे नहीं करना चाहिए, मतलब जमना नहीं चाहिए। पानी जम जाएगा तो ये ओवरफ्लो हो सकता है और दूसरा ब्लोअर से पानी खींच के सामने तरफ फेंक सकता है। ये तीन प्रॉब्लम हो सकता है। तो हम लोगों का जो सिस्टम है ये कंप्लीट हो गया है। आशा करता हूँ ये वाला जो मशीन है और पानी का दिक्कत नहीं होगा, और फिटिंग करने के बाद ही पता चलेगा, क्योंकि पहले भी गया था यहाँ पे ये साइड पे, यहाँ पे एक हफ्ते के अंदर ही पीछे का जो ट्रे है वो कीचड़ कीचड़ हो जाता है। पता नहीं चला कि क्यों ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है। अब एसी का तो प्रॉब्लम नहीं है, वो जहाँ पे एसी लगा हुआ है वहाँ पे ऐसे कुछ केमिकल हो सकता है या रूम का कोई बैक्टीरिया या कुछ हो सकता है कि पानी के साथ मिक्स होके वो ऐसे कीचड़ जैसा बन जाता है। तो अभी हम लोग इसको चालू करके साइड पे जब लगाएंगे तब पता चलेगा उस पर पानी सही से। इस पर तीन चीज़ चेक करेंगे। एक तो पानी ट्रे में जमना नहीं चाहिए, दो पानी का जो तीनों का ट्रे है पीछे का एक, पीछे का दो ट्रे है, एक बेस ट्रे का पीछे है, एक बेस ट्रे का कूलिंग कॉइल के पीछे है, दो, और एक फ़ोन कूलिंग कॉइल जो जहाँ पे डूबा रहता है मतलब तो उस पर एक तीन, ये चीज़ पे चेक करेंगे कि उस पर पानी सही से आ रहा है कि नहीं फ़ोन ट्रे पे, और फ़ोन ट्रे पे आ रहा है तो वो पानी सही से बाहर जा रहा है कि नहीं वो देखना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए इसको फिटिंग कर दिया हूँ, इसका ऊपर का ग्रिल भी पूरा फिट हो गया है। अब इसको टाइट कर देंगे स्क्रू। यहाँ पे Daikin AC में तीन ही स्क्रू होता है, मतलब ऊपर का ग्रिल के लिए सबसे आसान, ऊपर का ग्रिल खोलने के लिए सबसे आसान Daikin AC के सिवा और कोई एसी नहीं है, क्योंकि दूसरा कोई कंपनी में बहुत सारे स्क्रू होता है वो खोलने में सब टेक्नीशियन इसको खोल नहीं पाएंगे, तो उसका बहुत सारे लॉक होता है, टूट जाता है। तो यहाँ पे तीन स्क्रू यहाँ पे है खाली, और पीछे की तरफ लॉक है, उसको लगा देंगे तो ये मशीन कंप्लीट हो जाएगी। मतलब पानी गिरने का जो प्रॉब्लम है ये चीज़ ध्यान रखना पड़ेगा कि मशीन पे गैस लीक है कि नहीं, इसके पीछे का ट्रे और आगे का ट्रे क्लियर है कि नहीं, और पानी जा रहा है कि नहीं।